रियालिटी शो बिग बॉस चर्चा में बना हुआ है और अब इस शो में एक नया क्विस्ट देखने को मिल रहा है अब बिग बॉस में शुरू हो चुका है लव ट्रैंगल इस प्यार की भेती हवाओं में अभी हां इश्क बहरा है सिधार्त शुकला रश्मी देशाई और आ कुष्मी देशाई अपने को एक्टर सिधात शुकला के साथ अपने खटे मीठे रिष्टे पर बात करती हुई नजर आ रही है लेकिन बिग बॉस की घर में हो सकता है आपको जल्द ही लव ट्रैंगल देखने को मिले खबरों की माने तो घर के भीतर कृष्णा अभिशेक क कि घर में आने से पहले ही काफी स्ट्रॉंग कनेक्शन उन दोनों के बीच रह चुका है मंगलवार के एपिसोड में घर से बेगर होने के लिए नॉमिनेशन की पहली प्रक्रिया स्टार्ट हुई थी और नॉमिनेशन के पहले राउंड में लड़कियों को अपना फोटो ल बाद में ट्वेस्ट आया कि लड़कों को मिले सबी दिलों में से सिर्फ एक दिल को अपने पास रखना था और बाके सारी लड़कियों को नॉमिनेट करना था ऐसे में पारस ने सिर्फ माहिरा को बचाया और सद्धार्थ का नंबर आया तो उन्होंने देबुलीना और आर इसका कारण ये दिया कि वो आर्थी सेंक को इस घर में आने से पहले सही जानते हैं आपको बताते चलें कि आर्थी और सद्धार्थ एक दूसरे के खास दोस्त रह चुके हैं यहाँ तक ये दोनों मुंबई की एक ही जिम में जाते हैं और इन दोनों के बीच दोस्ती के में जब कॉंटिस्टेंट शेफाली बगगा ने सदार्थ और आर्थी को लव बर्ड कह दिया तो आर्थी बूरी तरह बढ़ा गें क्वेस्ट ये है कि जहां आर्थी और सदार्थ का कनेक्शन रह चुका है वही घर में मौझूद रश्मी देसाई भी सदार्थ शकला के साथ एक शो में पूरे एक साल उनकी पत्नी का किरदा ने भाच चुकी है इस शो के दरान यूँ तो इन दोनों के बीच जगड़े की कई खबरे उड़ी लेकिन बिग बॉस के पहले ही एपिसोड में अमीशा पटे लिए कह चुकी है कि सदार्थ और रश्मी में अभी भी प्यार की बयार चल रही है अब इन सब बातों से लग रहा है कि Most Elegible Bachelor सदार्थ परिशानियों में पढ़ने वाले हैं और वो इस Love Trangle में फसने वाले हैं और ये Love Trangle कहां तक जाता है और आप लोगों को कितना मजा आता है ये तो आपको आगे ही पता पढ़ेगा Subscribe our channel and press the bell icon for more updates